चलिए, IMPROVEMENT IN FOOD technology, मतलब जो भी है फूड प्रोडक्शन करने में या, या उसको स्टोर करने में किसी भी तरीके से, इसमें क्या होता है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, ये क्यों चैप्टर पढ़ रहे हैं, क्योंकि इंडिया का पॉपुलेशन जो है आज़ादी के बाद से काफ़ी अच्छा तरक्की पे है, पॉपुलेशन काफ़ी बढ़ता जा रहा है। पॉपुलेशन बढ़ने से ज़मीन कभी नहीं बढ़ता है, जो हमारे पास लैंड है वो ऑलरेडी घटता है, क्योंकि लोग ज़्यादा होंगे तो उनको रहने की जगह ज़्यादा चाहिए होगी, जिसके वजह से अर्बनाइजेशन करना होगा। अर्बनाइजेशन करेंगे तो कल्टीवेशन का लैंड कम करना पड़ेगा, यानी कि उगाने की क्षमता और घटते जाएगी। अब जब घटते जाएगी, अब लोग बढ़ रहे हैं, तो अगर हमारा पॉपुलेशन, पॉपुलेशन को शॉर्ट में कैसे लिखते हैं, pop to the power N, population बढ़ रहा है, पॉपुलेशन बढ़ेगा तो खाने वाले लोग भी तो बढ़ रहे हैं, तो फूड बढ़ रहा है तो एग्रीकल्चर क्या होना चाहिए था, हाँ ये भी बढ़ना चाहिए था, मगर ये हो नहीं रहा है, इसके जगह घटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब पॉपुलेशन बढ़ेगा तो लोगों को अर्बनाइजेशन चाहिए होगा, चाहिए होगा, अर्बनाइजेशन होगा तो लैंड यूज होगा लोगों के रहने में, और एग्रीकल्चरल लैंड जो है, कैसा लैंड, एग्रीकल्चरल लैंड जो है उसमें कटौती करनी पड़ेगी। तो एग्रीकल्चरल लैंड में कटौती करनी पड़ेगी तो एग्रीकल्चर फाइनली क्या होगा, कम होगा ना। तो इस, इस प्रॉब्लम, ये जो प्रॉब्लम अभी पैदा लेना शुरू हुआ, इसको मद्देनजर देखते हुए कुछ ऐसा सिस्टम लाना पड़ेगा जिससे हमारा कम लैंड में भी या जितना अभी है उतना ही रहते हुए भी हमारा जो यील्ड, यील्ड का क्या मतलब होता है जी, इस यील्ड का क्या मतलब होता है बताइए तो, बोलिए देखें, बोलिए यील्ड का क्या मतलब होता है? हाँ जी Simran ji, what is yield? Production. आप जी अंजलि, सेम, यस। यील्ड मतलब कितना प्रोडक्शन कर रहे हैं, उपजा कितना रहे हैं, यील्ड पर ईयर बोला जाता है या फिर यील्ड पर एकड़ बोला जाता है। मतलब एक एकड़ खेत में कितना आप प्रोडक्शन कर रहे हैं कोई भी क्रॉप्स का। क्लियर है बात, समझ में आया बात? उसको यील्ड बोलते हैं। तो यानी कि अब हमको एक ऐसा टेक्नोलॉजी या एक ऐसा सिस्टम लाना होगा जिससे उतना ही amount of agriculture, agricultural land में हमारा जो यील्ड है, पहले मान लीजिए एक एकड़ में हम 100 किलो गेहूँ उगाते थे, अब उसी एक एकड़ फील्ड में ऐसा कुछ सिस्टम लाना पड़ेगा जिससे हम जो है 200 किलो वीट सालाना उगाना शुरू करें। ठीक है, तो अब ये कैसे हो सकता है? ये हो सकता है आपका तीन तरीके से। एक, जब एच why we seeds आप इस्तेमाल करेंगे, ये क्या होता है, हाई यील्ड वैरायटी सीड्स इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है? पहला। दूसरा, इरिगेशन सिस्टम को आप इंप्रूव करेंगे, यानी कि जो अनाजों को उपजाने में जो पानी चाहिए और पानी उनको देने का जो तरीका है उसमें कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए, ये इस पे काम करना होगा। तीसरा, मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज कर सकते हैं, कर सकते हैं, कर सकते हैं। मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ आप जो हैं उसको बायोटिक, यानी कि जो भी कीड़े मकोड़ों और या अदर फैक्टर्स है, जो बायोटिक फैक्टर है और जो भी एबायोटिक फैक्टर है, उससे बचाने के लिए उसको केमिकल फर्टिलाइजर्स दे सकते हैं ताकि उसको न्यूट्रिएंट्स मिलता रहे, उसमें कीड़े मकोड़े ना मिले, है ना। पेस्टिसाइड्स हो गया उसी के अंदर, यानी कि केमिकल हर्बिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, कर सकते हैं। इसी तरीके से हमारा जो, हमारा जो प्रोडक्शन है वो इंप्रूव हो जाएगा। क्लियर है? यही बातों को कहा जाता है ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरी क्रांति। ठीक है कि ग्रीन रिवॉल्यूशन का मेन मुद्दा क्या था, मोटिव क्या था, ग्रीन रिवॉल्यूशन क्यों लाया गया? क्योंकि भैया पॉपुलेशन बढ़ रहा है, खाना ज्यादा चाहिए, जमीन है उतना का उतना ही रहेगा, जमीन बढ़ा नहीं सकते हैं, और उल्टा हो सकता है कि जमीन घट सकता है, बढ़ा तो बिल्कुल नहीं सकते हैं। तो उतना ही जमीन पे या, या घटे हुए जमीन पे प्रोडक्शन कैसे बढ़ाएँ, तो उस पर बातचीत की गई। तो ये चीज, चार चीजें निकल के आई, इसी को बोलते हैं ग्रीन रिवॉल्यूशन। ये स्टार्ट कब से कब हुआ था? 1966 से 1967 स्टार्ट हुआ था और चला 1978 तक। यहाँ पे एंड था, यहाँ पे स्टार्ट था। ठीक है, ठीक है। ग्रीन रिवॉल्यूशन स्टार्ट कहाँ पे हुआ? 66, 67 एंड 78। आपको स्टार्ट याद रखना है मेनली डेट 66 या 67, इस पे विवाद चलता है, एक्चुअली में देखा जाए तो दोनों ही सही है। ठीक है, बात क्लियर है? चलिए अब बात क्लियर है तो अब बात किया जाए कि इस पे एक सवाल बनता है, फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन कौन है जी? ग्रीन रिवॉल्यूशन ऑफ वर्ल्ड, पूरे दुनिया के ग्रीन रिवॉल्यूशन के पिता कौन थे? नाम याद है? याद है सिमरन जी? क्या नाम पढ़े, पढ़ के बताइए।
Bournvita, Norman, Norman Borlaug, Norman Borlaug, clear है? He is the father of world green revolution. और इंडियन ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कौन है भैया? महेंद्र सिंह स्वामीनाथन। धोनी नहीं गधो, एम एस स्वामीनाथन। कौन है? M S Swaminathan. क्लियर है? याद रहेगा सवाल? पूछेंगे अभी, याद तो रहना ही चाहिए क्योंकि पूछेंगे father of world green revolution कौन थे और father of Indian green revolution कौन थे, और साथ में ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में क्या-क्या जिक्र किया गया था। क्लियर है? अच्छा, इसमें से इरिगेशन सिस्टम तो आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत ईजी है। मॉडर्न टेक्नोलॉजी वही टूल्स और मशीन का इस्तेमाल करके, केमिकल फर्टिलाइजर और मैन्योर्स के बारे में बाद में बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं एच वाई वी सीड्स। ये कैसे होता है? एच वाई वी सीड्स जो है आपका कैसे बनता है? ये बनता है by the process of hybridization. ये क्या होता है बताइए? यानी कि हाइब्रिडाइजेशन ये कैसा है? आप एक तरीके का दूसरे तरीके का, मतलब दो सीड लीजिएगा और दोनों अलग-अलग तरीके का हो, इसका जेनेटिक प्रॉपर्टीज क्या होगा? अलग होगा। एक जो है हाई टेम्परेचर से बच सकता है ऐसा मान लीजिए, और एक जो है जल्दी इस पर कीड़े मकोड़े नहीं लगते हैं। दोनों सीड्स को, दोनों जेनेटिकली डिफरेंट है, दोनों को आप मिलाए और मिला करके एक तीसरा ऐसा सीड प्रोड्यूस किए जिसमें ये दोनों क्वालिटी है, ये एक ही सीड में हाई टेम्परेचर झेलने का भी शक्ति है और कीड़े मकोड़ों से बचने का भी शक्ति है इस एक ही सीड में। अब ये कैसे बना? जब इस दो तरह के सीड को क्रॉस करवा के, क्रॉस ब्रीड करा के एक नया सीड बनाए जिसमें दोनों इसका प्रॉपर्टी है, तो ऑब्वियस है ना ये बेस्ट होगा, ऑब्वियस है ना ये बेस्ट होगा। इसी को बोलते हैं हाइब्रिडाइजेशन, और हाइब्रिडाइजेशन से ही बनता है H Y V seeds. Basically इसका डेफिनेशन, अगर ये तो हम समझाने के लिए बताएँ, अगर हाइब्रिडाइजेशन का डेफिनेशन बोलेंगे तो क्या निकलेगा? It is the process by which crossing of, it is a process by which cross करवाते हैं, क्रॉसिंग ऑफ टू और मोर, दो या उससे भी ज्यादा ले सकते हैं, टू और more different genetical seeds to form a new variety of seeds. और वो नया, और वो नया वैरायटी ऑफ सीड्स जो है इ-, इन दोनों का या जि-, और उससे ज्यादा सीड्स मिला के बना रहे थे तो उनका भी प्रॉपर्टीज अपने साथ रखेगा। क्लियर है बात? बात समझ में आया? क्लियर है हाइब्रिडाइजेशन तक? कोई डाउट है? चलिए समझ में आया। अब ग्रीन रिवॉल्यूशन के बाद एक चीज और शुरू हुआ था, क्या था? White revolution. अच्छा, पहले तो ये बताइए कि ग्रीन रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड था? ग्रीन रिवॉल्यूशन जो था किससे रिलेटेड था? ऑल एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स। किससे था? ऑल एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स। बात खत्म ग्रीन रिवॉल्यूशन की। चलिए अब आते हैं व्हाइट रिवॉल्यूशन। किसकी? ये किससे रिलेटेड है भाई? मिल्क। इसी को, इसी का दूसरा नाम है फ्लड, फ्लड रिवॉल्यूशन। क्या नाम है इसका? Flood revolution. फ्लड मतलब बाढ़। भाई बाढ़ जो है लिक्विड जैसा चीज से ही आ सकता है, ऐसा नहीं ना कि गेहूँ उझल दिए हैं तो बाढ़ आ जाएगा, ठीक है ना। तो व्हाइट रिवॉल्यूशन, मिल्क व्हाइट है, व्हाइट कलर का होता है इसीलिए मिल्क, और इसी का दूसरा नाम है फ्लड रिवॉल्यूशन। इसके फादर पूरे वर्ल्ड और इंडिया दोनों के एक ही हैं। क्यों? क्योंकि India is the only country who is the largest producer of milk as well as the consumer. यानी कि हम सबसे ज्यादा दूध का उत्पाद भी करते हैं मगर फिर भी किसी को दे नहीं पाते हैं, क्योंकि सब खुद ही ठूस जा रहे हैं। सिर्फ दूध ही थोड़ी ठूस रहे हैं, चाय पी लेते हैं, कॉफी पी लेते हैं, लस्सी पी लेते हैं, मट्ठा पी लेते हैं, छाछ भी पी लेते हैं। उसके अलावा जो बच गया, रबड़ी चाहिए, रसमलाई चाहिए, और क्या क्या है जी दूध से, पनीर खाना है, है ना। तो हम, हम जितना भी उगा लें, हम, हमें हमारे खुद के लिए दूध क्या पड़ता है, कम पड़ता है। तो दूध जो है, जो भी है, सबसे बेस्ट हम ही लोग के पास है और सबसे ज्यादा हम ही उगाते हैं और सबसे ज्यादा खाते भी हम ही हैं। इसीलिए इसके जो रिवॉल्यूशन के जो हैं वो हमारे ही यहाँ से हैं। उनका क्या नाम था? फादर ऑफ व्हाइट रिवॉल्यूशन किसको कहा जाता है?
बोलिए, नाम पढ़िए अंजलि जी, पढ़ी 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 पढ़ी, बोलिए। हाँ क्या पढ़िए, नाम बताइए, पढ़िए, बताइए ना। प्रणव नाम पढ़।
Values Korea.
वेर यू जी कहाँ गया, खा गया क्या पार्ले जी वाला जी? बोलिए। वर्गीजे कुरियन, क्या नाम है? कुरियन। क्लियर है? ये इंडियन नहीं लग रहे होंगे आप लोग को, है फॉरेनर ही, लेकिन इनका हेरिडिटी जो है इंडियन से रिलेटेड ही है, ठीक है।
Citizen India.
मतलब, आ, फॉरेन में सेटल हो गए अपना बचपन से, लेकिन है इंडियन ही। क्लियर है बात, समझ में आया?
इंडिया में कहाँ?
इंडिया में कहाँ से? Good question, very hard question. Mostly हमको तो लगता है कि साउथ से ही बिलोंग करते होंगे, हालाँकि एग्जैक्ट नहीं पता हमको भी, तो ये क्वेश्चन सर्च करना खुद, हेल्प योरसेल्फ। ठीक है, बात समाप्त यहीं पे। चलिए तो घर जाइए। इसमें टाइप्स ऑफ क्रॉप्स क्या है? हाँ, क्रॉप्स कितने तरीके के होते हैं बता सकते हैं? बेसिकली अगर आपको बोले तो क्रॉप्स क्या-क्या होते हैं बोलिए। एक हुए सीरियल्स, दूसरे, तीसरे, चौथे, ठीक है, टोटल चार तरह के क्रॉप्स होते हैं। सीरियल्स आपको क्या देगा? कार्बोहाइड्रेट। क्या देगा? कार्बोहाइड्रेट। सीड्स आपको क्या देगा? ऑयल। मिलेट्स आपको क्या देगा? प्रोटीन। ये आपको क्या देगा? ऑयल से क्या मिलता है? पैसा।
हाँ सर, बेचने वाले।
ठीक है, सीरियल से आपको क्या मिलेगा? कार्बोहाइड्रेट। सीड्स आपको ऑयल देता है जनरली, तो ऑयल से तो फैट ही मिलेगा। मिलेट्स आपको क्या देगा? प्रोटीन देगा। कैश क्रॉप्स आपको क्या देगा? मनी देगा। अब इसमें क्या क्या आता है सुनिए। कार्बोहाइड्रेट आपको कौन देता है? राइस, वीट, बार्ले, कॉर्न, कॉर्न को ही मेज कहते हैं, ब्रैकेट में लिख दे रहे हैं, क्लियर है। ये सब आपको कार्बोहाइड्रेट देता है, मतलब ये मोटे मोटे दाने वाले और हेवी खाना है ये, ठीक है, ये कार्बोहाइड्रेट दिया। अब सीड्स में क्या क्या दे सकता है, कौन कौन सा सीड्स आपको ऑयल देता है, मस्टर्ड और, और क्या क्या है तेल का, वो एग्जांपल देख लीजिएगा। मिलेट्स में सबसे इंपॉर्टेंट मिलेट्स प्रोटीन आपको किससे मिलता है, पल्सेस से मिलेगा ना, तो उसको इसमें लेते हैं। बात रहा कैश क्रॉप्स, कैश क्रॉप्स में क्या क्या आ जाएगा। कैश क्रॉप्स वो जो जरूरी नहीं है खाने के लिए, जिंदगी में इतना जरूरी नहीं है कि उसके बिना हम मर जाएंगे, वो बस शौकिया चीज है मोस्टली। तो कुछ, अ, मैक्सिमम चीजें इसमें क्या है, शौकिया चीज है। जैसे कि क्या, चाय, चाय नहीं मिलेगा तो मर जाओगे क्या बिना खाए या पिए, नहीं ना। तो चाय हुआ, कॉफी हुआ, ठीक है, शुगर केन हुआ, क्लियर है। ये सब जो है किसमें आता है, कैश क्रॉप्स में आता है। तुम्हारा ड्राई फ्रूट्स हो गया, क्लियर है बात, समझ में आ रहा है। ये सब किसमें आता है, कैश क्रॉप्स में। क्या क्या एग्जांपल दिए, कॉफी, टी, ड्राई फ्रूट्स, ठीक है, एसेट्रा। क्लियर है, समझ में आ गया। क्रॉप्स, क्रॉप्स कितने तरीके के होते हैं, चार, cereal, seeds, millets, cash crops. Clear है। अब क्रॉप तो समझ गए, अब क्रॉप का सीजन होता है। अब जैसे बोलोगे कोई भी क्रॉप किसी भी महीने, मतलब एक दिन खेती खे, किसान बनने का मन किया, कुछ भी कभी भी लगा दिए तो नहीं उगता है, ठीक है। उसका आपको नॉलेज होना चाहिए, हर चीज का एक वक्त होता है, समझ रहे हैं ना। हाँ, पढ़ने का एक वक्त होता है, सोने का एक वक्त होता है, टाइम पास करने का एक वक्त होता है, गेम खेलने का एक वक्त होता है। बेवक्त कुछ भी हो या जरूरत से ज्यादा कुछ भी हो तो दोनों ही हानि करता है। क्लियर है। चलिए अब यहां पे पढ़ने जा रहे हैं क्या हुआ, क्रॉप सीजन। क्या पढ़ने जा रहे हैं, क्रॉप सीजन। देखिए ट्रिक याद रखिएगा, जे मतलब कि साल को शुरू करो गर्मी से, ऐसे मार्च से। सनातन धर्म, हिंदू धर्म में पहला महीना किसको माना गया है, पहला फेस्टिवल हम लोग का क्या होता है बोलो, कोई भी साल का पहला फेस्टिवल क्या होता है, होली। होली के दिन क्या रहता है, गर्मी, समर, तभी ना पानी से खेलते हो, ठंडा में कोई फेंके तो मार दो, चाकू छुरी जो मिले, ठीक है। तो समर, ठीक है।
चलिए तो क्या कैसे याद रखना, हम ट्रिक बता रहे हैं, देखिएगा। पहले तो जे, फिर के, फिर आर, ठीक है। इसका क्या मतलब था जी? जायद crops, kharif crops, rabi crops. Clear है? अब साल में कैसे आता है देखिए, जे के आर क्यों बोले, इसका पकड़ के ये लिखे, इसका पकड़ के ये लिखे और आर का पकड़ के आर लिखे, ठीक है। अब इसको कैसे याद रखना है, पहला समर आएगा, समर के बाद सबको पता है मानसून आता है, क्लियर है। उसके बाद क्या आता है, विंटर, याद आ गया। यानी कि जे के आर और साल में जैसे आपका मौसम चलता है वैसे लिख दीजिएगा। आपको इसमें याद क्या करना था, सिर्फ जे के और आर. हाँ, अब जे के आर का आपको नाम पता होना चाहिए। अब ये नहीं कि जे फॉर जडेजा था क्या, हाँ, के फॉर कुमार आनंद था क्या, R for Rahul sir, Rahul sir अपना नाम लिखा दिए, नहीं बाबू, वो याद रखना पड़ेगा, ठीक है। जायद, खरीफ और रबी क्रॉप्स, क्लियर है। समर से स्टार्ट होगा, विंटर में खत्म होगा। अब समर से अब कभी-कभी इसमें डेट भी पूछ देता है, पूछ देता है तो डेट कैसे याद रखना, इसका दो ही डेट है जो मिक्स करके चलता है। अप्रैल से लेके बारिश कब आता है जी, जून में आ जाता है। अप्रैल से लेके जून तक ये चलेगा। अब जून में जब बारिश आ गया तो मानसून तो मानसून वाला में जाएगा ना जून, तो जून से नवंबर तक ये चलेगा। फिर जब इसका नवंबर एंड आ गया तो नवंबर से लेके वापस घूम के अप्रैल तक ये चल जाएगा।
सर
बात समझ में आया
सर आप डेट बोल के मंथ बता रहे
क्या? हाँ, मतलब डे, डे ही बता रहे, यही पूछता है। मंथ का क्या है, लेट हो गया तो उसका कोई फिक्स डेट थोड़ी होता है कि आठ जून को ही मिलेंगे मानसून बारिश तुमसे। मोर है क्या, बारिश देखती पंख फैला के नाचने लगता है छत पे। <laughs> ठीक है, समझ में आया। अब याद करने का क्या ट्रिक था, जे के आर और वैसी जैसे साल में पहले गर्मी आता है, फिर भाई बरसात, फिर ठंडा, वैसे लिख दिए। अब क्या है, आपको मंथ क्या पकड़ लेना है, अप्रैल, अप्रैल, जून, वापस नवंबर। बात समझ में आ रहा? और उसी के साथ लिख देना है। अब अप्रैल के बाद ये इसका एंड पॉइंट को कौन होगा, जो इसका पहला पॉइंट होगा। अब जून से लेके कब, जो इसका पहला होगा, वही यहाँ लिखाएगा, वही साइकिल रिपीट होता रहेगा। बात समझ में आया, आया, क्लियर है, इजी था। अब सबको हो गया, ट्रिक हो गया सर, महीना कैसे होगा वो हो गया। अब इसमें क्रॉप्स क्या क्या उगाते हैं, ये कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। अब जैसे गर्मी में हम समर की बात कर रहे हैं, जायद क्रॉप्स, जायद क्रॉप्स में से, जायद क्रॉप्स में से ऐसा क्या क्या उगता है, मतलब इस पूछेगा ना कि मान लो क्वेश्चन दे देगा, तीन चार फल का नाम या तीन चार कोई भी सब्जी का नाम या कुछ भी दे दिया या क्रॉप्स का नाम दे दिया, पूछेगा पिक, पिक ऐसा, ऐसा पिक करो जो जायद क्रॉप्स में आता है। तो आपको पता होना चाहिए ना कि गर्मी में आप क्या खाते हो, क्या खाते हो, खुद कॉमन सेंस लगाओ कि ठंडे में क्या मिल रहा है आपको, कॉलीफ्लावर ज़्यादा मिल रहा है, कैरेट भर भर के मिलता है, सस्ते दामों में मिलता है, आप खाते हो। गर्मी में क्या क्या मिलता है, ग्रीन वेजिटेबल्स ज़्यादा मिलने लगता है, आम फ्रूट्स है, ठीक है, ठीक है। गर्मी में क्या क्या मिलता है आपको, खीरा ज़्यादा देखने को मिलने लगता है, ककम्बर वही खीरा ही हुआ, और उसके साथ एक वो बड़ा वाला ककड़ी, उसको क्या बोलते हैं पता नहीं, ठीक है। और तरबूज खाने लगते हो, तरबूज, तो ये सब हुआ जायद क्रॉप्स में। और ग्रीन वेजिटेबल्स डाल देना, बात समझ में आया? यानी कि ये जायद क्रॉप्स में क्या क्या आ जाएगा, ग्रीन वेजिटेबल्स, वाटर मेलन, क्यूकम्बर। हुआ क्या, क्लियर है? अब बात करें खरीफ यानी कि मानसून में क्या खाते हो, बोलो, किस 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 चीजों को ज्यादा पानी चाहिए? कॉटन को अच्छा खासा चाहिए तो लिख देंगे कॉटन को।
कॉटन
शुगर केन को चाहिए, हाँ शुगर केन लिख देंगे। और क्या क्या बोलिए, ड्राई फ्रूट्स उसी में आ जाएगा, नट्स वगैरह, मूंगफली वगैरह बारिश के मौसम में, ठीक है। तुम्हारा मेज, कॉर्न, सोयाबीन भी आएगा, राइट, ठीक है।
सोयाबीन।
तो ये सब एग्जाम्पल हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आया? अब रबी यानी कि ठंडे में, तो अच्छा इसका एक आ, हाँ ठीक है, इसका एक इंपॉर्टेंट चीज, अच्छा जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट है वो तो भूल ही गए हम लोग, ये तो मेजर है, इसके बिना तो इंडिया का खाना नहीं चलता है। तो हमेशा याद रखना कि राइस जो है, राइस को बहुत पानी चाहिए होता है, तो राइस हमेशा पानी वाले सीजन में ही लगेगा क्योंकि उसको पानी ज्यादा चाहिए, और वीट को ठंड चाहिए, यानी कि वीट हमेशा हमेशा किसमें आएगा, बात समझ में आया? यानी कि राइस को बहुत ज्यादा पानी चाहिए क्योंकि राइस को बनाने में भी पानी लगता है यार, लगता है ना, तो राइस को एनी टाइम बहुत ज्यादा पानी चाहिए, तो राइस हमेशा खरीफ क्रॉप्स में आएगा क्योंकि वो मानसून में रहता है, और वीट ठंड के मौसम में हमेशा लगता है, इसीलिए वो उधर रहेगा। उसके अलावा वीट के अलावा क्या क्या लग सकता है रबी क्रॉप्स में जो गर्म करे, जैसे कि आपको ऑयल फैट आपको गर्मी देता है ना जी, तो ऑयल सीड्स में क्या क्या है, जैसे कि mustard seeds, gram, black gram, green gram, ठीक है, तो वीट लग जाएगा, ग्राम लग जाएगा, क्लियर है। उसके अलावा और ठंडी में क्या खा रहे हो, पी खा रहे हो, मटर, हरा मटर भर भर के, हाँ, तो वो सब लग जाएगा। बात समझ में आया, क्लियर है, इजी था क्रॉप सीजन वाला।
चलिए टाइप्स ऑफ क्रॉप्स बताइए क्या है, टाइप्स ऑफ क्रॉप्स नाम बिना देखे क्या वही ना, हम आपसे पूछ दिए क्वेश्चन, अब आप बताइए।
वही ना। जैद, खरीफ और रबी।
ये सीजन था, अभी भी लिखा हुआ है, हम आपसे पूछ दिया तो क्या लिखिएगा, एच why we का पूछा बेनिफिट्स या फिर पूछा एडवांटेजेस क्यों क्या होता है, तो क्या बताइएगा। पहला हायर यील्ड, यील्ड मतलब बता चुके हैं, मतलब आप बताइए और कोई नहीं बोलेगा, मतलब जितना पहले उ-, उगा रहे थे अभी प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, तो पहला कारण है हायर यील्ड देगा। दूसरा क्या, अ, दूसरा इंपॉर्टेंट कारण क्या है, इम्प्रूव्ड जो क्वालिटी था मेरा अनाज का, या वो क्या होगा बोलिए, इंप्रूव्ड होगा कि नहीं होगा, तभी तो हाइब्रिडाइजेशन इस्तेमाल कर रहे हैं ना, क्लियर है। तीसरा वाइडर एडेप्टेबिलिटी, इसका क्या मतलब है कि देखो उसमें तो जितना भी सीड्स का मिक्सचर करके जो तीसरे तरीके का सीड बनाए थे उसमें सबका प्रॉपर्टी होगा, यानी कि वो किसी भी तरह के इन्वायरमेंट में रह सकता है, ज़्यादा गर्मी होगा, कीड़े मकोड़ों से बच सकता है, ठंड झेल सकता है, कम या ज़्यादा बारिश झेल सकता है, ठीक है, वो डूब ना जाए, कभी-कभी पानी में भी डूब जाता है बहुत सारा अनाज तो सड़ जाता है, बिन मौसम जब बरसात होता है ना तो अनाज सड़ने लग जाता है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ रहा है, तो उसी को कहते हैं वाइडर एडेप्टेबिलिटी, क्लियर है। अब जैसे कुछ जानवर जो हैं पुना-, पुराने जमाने में सर्वाइव कर पाते थे, अभी नहीं कर पाते क्योंकि अभी इतना मिलावट है, और ऊपर से देखा जाए तो पुराने जमाने से टेम्परेचर बढ़ गया है, तो उनमें अगर ये सब चेंजेस नहीं आता तो क्या वो अभी सर्वाइव कर पाते? नहीं कर पाते, तो चेंजेस आना जरूरी है, क्लियर है, वाइडर एडेप्टेबिलिटी होता। तीसरा चौथा पॉइंट क्या होता, देखो बायोटिक मतलब लिविंग और एबायोटिक मतलब नॉन लिविंग। अब रेजिस्टेंस मतलब रुकावट, जो भी बायोटिक चीजें हैं, बायोटिक ऑर्गेनिज्म है, जो जिंदा जो है, जो इन, आ, क्रॉप्स को तंग करते हैं, परेशान करते हैं किसी भी फॉर्म में, कीड़ा लगना जैसे बोल सकते हो, ठीक है, उससे उनको रेजिस्टेंस मिलेगा, मतलब उनसे उन, वो बच पाएँगे खुद से, ठीक है। उसके अलावा एबायोटिक फैक्टर मतलब नॉन लिविंग थिंग, जैसे कि टेम्परेचर हो जाएगा, बरसात हो जाएगा, और तुम्हारा वही मतलब जो भी इन्वायरमेंट में चेंजेस हो रहा है, ठीक है।
आ, बिन मौसम बरसात हो गया, ठीक है, ठंड के मौसम में गर्मी लग रहा है, तो ये सब क्या है, बायोटिक चेंजेस। अब वीट को लगाना था ठंडी में, अब ठंडी में यहाँ हो रहा है गर्मी, तो वो तो फल हो पाएगा वैसा क्रॉप्स नहीं ना, तब तो वो क्रॉप भी बोलेगा ना मेरा तो दिमाग खराब हो गया भाई, क्या हो रहा है, किसके समय में क्या हो रहा है। तो उससे बचने के लिए ये सब भी जरूरी है जो कि प्रोवाइड करता है एच वाई बी। क्लियर है? वही नॉर्मल सीड लगाते तो नहीं झेल पाता। क्लियर है बात समझ में? इतना क्लियर हुआ बेनिफिट्स और एडवांटेजेस। चलिए, यानी कि क्रॉप प्रोडक्शन का हम इंप्रूवमेंट कैसे कर सकते हैं। क्रॉप प्रोडक्शन का आप जो है इंप्रूवमेंट कैसे कर सकते हैं बताइए। इसको, इसको इंप्रूव करने के लिए तीन चीजें चाहिए होंगी, न्यूट्रिशन, इरिगेशन, राइट। तो एक और पॉइंट भी है, ले, हाँ हाँ वो तो है, लेकिन अभी हमको क्या पढ़ना है इसमें बोलिए? तीनों पढ़ना है, लेकिन फिलहाल तो न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ना होगा। तो अब न्यूट्रिशन के बारे में बता रहे हैं, न्यूट्रिशन कैसे मिलेगा। देखिए न्यूट्रिशन कैसे मिलेगा आपको। एयर से क्या-क्या न्यूट्रिशन मिलता है, प्लांट की बात कर रहे हैं, क्लियर है। एयर से आपको क्या मिलेगा, एयर के पास क्या है, कार्बन और ऑक्सीजन, मतलब प्लांट क्या लेगा, कार्बन ही ले सकता है और ऑक्सीजन देगा। तो किसका लेना देना कर रहा है, कार्बन और ऑक्सीजन का। क्लियर है। बात करें वाटर से, तो वाटर किससे बना है, बेसिकली एच टू ओ। तो क्या चीज़ का लेना देना करेगा, हाइड्रोजन, एच फॉर हाइड्रोजन और ओ फॉर ऑक्सीजन। क्लियर है बात? हाँ, इससे न्यूट्रिशन किसको मिल रहा है, प्लांट्स को। ठीक है, अब बात करते हैं सॉइल को। तो सॉइल में जो होता है ना, ये दो पार्ट में टूटता है। एक जो बहुत ही जरूरी, इसको बोलते हैं मैक्रो, इसके बिना काम नहीं चल सकता है प्लांट्स का। मैक्रो ये इंपॉर्टेंट है बहुत, ये चाहिए ही चाहिए प्लांट को, इसके बिना जीवित नहीं रहेगा, मर जाएगा। ठीक है, और एक होगा छोटा, जो नहीं भी मिला तो काम चल जाएगा, ऐसा नहीं है कि गाड़ी जो है इसका रुक जाएगा, मिल जाता तो ठीक रहता, नहीं भी मिला तो भी चल जाएगा, और ये बहुत कम भी मिल रहा है तो भी चल रहा है जिंदगी। जैसे हम लोग के जी-, जीवन में हमको कार्बोहाइड्रेट और फैट चाहिए ही चाहिए। कार्बोहाइड्रेट और जो फैट होता है वो हमारा फ्यूल है। जैसे अगर हम कोई गाड़ी है तो हमारा फ्यूल क्या होगा, गाड़ी किससे चलता है, फ्यूल से। तो हमारे लिए कार्बोहाइड्रेट और फैट है। प्रोटीन हम ज़्यादा नहीं पचा पाते हैं, प्रोटीन हमको नहीं चाहिए। ठीक है, हमारे लिए मेन क्या है, कार्बोहाइड्रेट और फैट। और बात रहा मिनरल्स का, जो तुम वो सब फल वल खाते हो, जो बोलते हैं ना फल खाना चाहिए, फल खाने से, फल अगर तुम बहुत दिन तक नहीं खाओगे, चार पाँच साल तक, तो तुम्हें कुछ होगा नहीं, तुम जिंदा रहोगे।
फर्क पता है बस क्या पड़ेगा? फर्क इतना पड़ेगा कि तुम जल्दी जल्दी बीमार पड़ते रहोगे, समझ रहे हो? वो जीवन चलाने के लिए उतना भी महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन जीवन अच्छा चलाने के लिए महत्वपूर्ण है। सारे तरीके का चीज खाना चाहिए। बात समझ में आ रहा है? तो ये फर्क हो जाता है। तो चलो अब इसी तरीके से सॉइल का भी होता है, macro nutrients and micro nutrients. Micro nutrients बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इसके बिना एक सॉइल जो है सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इसमें किसको गिनते हैं? कैल्शियम को, मैग्नीशियम को, ठीक है, तुम्हारा फॉस्फोरस हो जाएगा,
नाइट्रोजन
पोटेशियम हो जाएगा, और ये तो चाहिए ही चाहिए, इसीलिए बड़ा लिखा है सबसे, नाइट्रोजन। क्लियर है? ये सब चाहिए, ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में है। अब माइक्रो में क्या क्या चाहिए?
तो सर नाइट्रोजन एयर से तो नाइट्रोजन एयर से तो नाइट्रोजन सर एयर में प्रेजेंट होता है।
हाँ क्या क्यों नहीं लेता है? हल्का लेता है, बे-, बेसिकली वो जो है सॉइल से लेगा, और, आ, उसमें बैक्टीरिया चाहिए होता है तब वो लेता है, क्योंकि हमारा, अ, प्लांट का जो स्टोमाटा बना हुआ सिर्फ और सिर्फ किस तरह के गैसेस एक्सचेंज, आप तुमसे हमसे पूछेगा कि <laughs> कार्बन मोनोऑक्साइड से कार्बन क्यों नहीं ले ले रहा है, तो क्या होगा अगर कार्बन ले लिए तो मर जाएंगे हम। कार्बन हम तो बाहर फेंकते हैं ना जी, हमें नहीं चाहिए ना। फिर तो ले, ले तो हम लोग भी नाइट्रोजन रहे हैं, लेकिन निकाल भी दे रहे हैं उतना ही का उतना नाइट्रोजन। इस्तेमाल सिर्फ क्या कर रहे हैं? ऑक्सीजन, ठीक है, जो हमें नीड है। क्लियर है? तो ले वो भी रहा है, लेकिन उसको अपने पास रख नहीं पा रहा है। उसको रखने के लिए कुछ अदर ऑर्गेनिज्म की जरूरत है, जैसे कि आ, बैक्टीरिया, कुछ बैक्टीरिया है जो कन्वर्ट करते हैं नाइट्रोजन को, सॉइल में मिला देंगे और सॉइल से वो मिनरल जो है ले लेंगे। क्लियर है? तो नाइट्रोजन हुआ, और मैं ज्यादातर सॉइल से ही पाया जाता है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो क्या हो जाएगा? आयरन, बोरोन, जिंक, कॉपर, ठीक है, और एसेट्रा। देखो ये याद कर लो, मेन मेन क्या याद कर लो, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। आप मैक्रो न्यूट्रिएंट्स याद कर लिए, इतना ही बस याद कर लो, जो बच गया सबको उसमें डाल दो। ये सब ट्रिक होता है याद करने का। ये अलग से याद किए, ये अलग से याद किए, डाटा बढ़ गया, कुछ भूल गया, दिमाग खराब, ये याद कर लो। जो, इसके अलावा जो भी नजर आए कहां डाल दो, माइक्रो में, खेल खत्म। बात समझ में आया? ठीक है, चलिए न्यूट्रिशन हो गया कंप्लीट, आपका ये वाला पार्ट कर दिए। अब क्या बचा है?
चलिए इरिगेशन जी, इरिगेशन यानी कि इरिगेशन बेसिकली क्या बोलते हैं, गलत नहीं समझना है यहाँ पे, गलत नहीं समझना है, कुछ लोग हंस दिए। बेसिकली पानी पटाना, क्लियर है, जो कि हम लोग आए दिन अपने घरों के अगर बगीचा है या गमला है, दोनों में से कोई भी एक है तो उसको देते हैं। घर में मनी प्लांट है उसमें तो उसको तो पानी में डुबा के रखते हैं, ठीक है, लेकिन अगर गमला वगैरह है तो उसको पानी पटाते हैं ना भाई खुद से, हाँ डेली, तो वही बेसिकली ये इरिगेशन। अब यहाँ पे ये नॉर्मल पानी पटाना एक एक जगह में काम नहीं होने वाला है, ये पूरा खेत खलियाना जिसे पूरा भारत खाएगा, ठीक है, तो पूरा भारत खाएगा तो उसको नदी जरूरत पड़ेगा, नहीं तो कुआँ जरूरत पड़ेगा, ठीक है। तो इरिगेशन करते कैसे कैसे हैं, क्या क्या प्रोसेस, देखो तो कहाँ बज रहा है यार, आ ल सी। चलिए इरिगेशन, इरिगेशन अब किन किन तरीकों से किया जा सकता है। एक तो होगा ट्यूबवेल, एक होगा वेल, ये होता है डग वेल, क्लियर है। एक ले सकते हैं कैनल से, ठीक है, कैनल्स में क्या होगा जी, नहर, नहर बोलते हैं, क्लियर है। और एक क्या होगा, रिवर लिफ्ट सिस्टम और water harvesting, basically rain water, clear है। यानी कि एक दो तीन चार पाँच, टोटल इरिगेशन। आप एक कल्टीवेटेड लैंड को, कल्टीवेटेड लैंड किसको बोलते हैं सिमरन जी, कल्टीवेटेड लैंड किसको बोलते हैं सही में? मतलब कल्टीवेटेड लैंड भी याद करने की चीज थी। ये तो वही बात हो गया कि हम, ये तो वही बात हो गया कि हम सर चावल, व्हाट इज चावल, तो हम चावल भूल गए।
सर मेरे को हिंदी में याद नहीं आ रहा।
कल्टीवेटेड लैंड क्या होता है?
वो लैंड जिसमें
क्या
और
जो जमीन खाने के,
हाँ सर मेरे को याद आ गया जहाँ पे अपना कुछ उगा सकते हैं सर।
ये भूल कैसे सकते हैं,
सर याद आ गया।
ये तो सबसे सिंपलेस्ट चीज था। चलिए देखिए, खैर कल्टीवेटेड लैंड को इरिगेट करने के कितने सारे प्रोसेस हैं। देखिए आप क्या कर सकते हैं, एक जगह गड्ढा खोद के कुआँ बना सकते हैं और वहां का जो अंडरग्राउंड वाटर है वो धीरे धीरे अपना पानी इकट्ठा करके उसमें जमा होते रहेगा। फिर उसको पाइप, पाइप या मोटर के थ्रू आप निकाल के अपने खेतों में पानी जो है पटा सकते हैं। एक दूसरा, आप ट्यूबवेल बना देंगे। ट्यूबवेल क्या, और भी इस पे जितना गड्ढा किए हैं कुआं में, अब उससे भी ज्यादा गड्ढा ट्यूबवेल में कर देंगे और वहां पे एक पंप या फीटर लगा देंगे, उससे डायरेक्ट अंडरग्राउंड वाटर लेके अपने खेतों में पानी जो है पटा सकते हैं। तीसरा कैनल्स। कैनल्स क्या होता है? रिवर से या झील से एक रास्ता बना देंगे। मान लो कैसे कि इधर से ऐसे करके रिवर बह रहा था, ये क्या है? रिवर बह रहा था, इससे एक ऐसा रास्ता बना करके और अपने कल्टीवेटेड लैंड में बना, तो इसका थोड़ा सा पानी इधर आ जाएगा और इससे आपके पूरे इसमें क्या हो जाएगा, इरिगेशन हो जाएगा। क्लियर है? तो वो कैनल्स के जरिए कर सकते हैं। रिवर लिफ्ट सिस्टम, आप कोई बड़े नदियों से, बहुत ही बड़े नदियों से डायरेक्ट पानी अपने तरफ, जो कि पंजाब में होता है, पंजाब में पा-, पांच नदी है, इसीलिए उसका नाम है पंजाब। पंजाब, एक पंजाब में कितना उंगली? पांच। तो, आ, पंजाब में पांच नदियां हैं, उनसे डायरेक्ट पानी अपने खेतों की तरफ ले जाता है और पंजाब में प्रोडक्टिविटी भी अच्छा है, है ना। पंजाब का ही किसान लोग आंदोलन करता है ना, मैं मोस्टली दिल्ली में करता है ना, क्योंकि वहां पे अच्छा खेती है। तो उसी वो कौन सा इरिगेशन सिस्टम इस्तेमाल करता है वो लोग? River lift system, direct river से ले लेता है एक स्ट्रीम, जैसे ये कैनल से हो रहा है ना, वो रिवर से वैसे रास्ता निकाल के ले लेता है। क्लियर है? अब एक हो गया रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ये तो सबको पता होगा, घरों के छतों पे या कहीं कुछ टैंक खोद दिए या गड्ढा टाइप का खोद दिए अपने खेतों में, जिससे रेन, आ, रेन का बारिश होगा और वो इकट्ठा रहेगा और उससे भी हेल्प हो सकता है। क्लियर है बात? क्लियर है? इरिगेशन सिस्टम समझ में आया? देखिए हमारे इंडिया में जो इरिगेशन सिस्टम है ना, वो सिर्फ 40% काम करता है, रेस्ट 60% जो इरिगेशन है वो तो होता है ना इंडिया में, <laughs> वो स्टिल मॉनसून पे डिपेंड है। किस पे डिपेंड है? मॉनसून पे। मात्र 40% हम लोग नहर, नदियां, ट्यूबवेल, डग ये सब का इस्तेमाल कर पाते हैं। 60% अभी भी किस पे है? आश्रित बारिश पे, और बारिश नहीं होता है तो इनकी फसल खराब हो जाती है। बात समझ में आया? क्लियर है? चलिए, इरिगेशन हो गया, न्यूट्रिएंट्स हो गया, अब क्या बचा था? क्रॉपिंग, क्रॉपिंग पैटर्न। क्या होता है क्रॉपिंग पैटर्न? देखिए क्रॉपिंग पैटर्न मतलब क्रॉप को किस तरीके से लगाया जाए। पहला क्या होता है? मिक्स्ड क्रॉपिंग। इसमें क्या होता है, इसमें देख लीजिए सिंपल, दो या उससे ज्यादा क्रॉप्स लगाते हैं in same piece of land, इसी को क्या बोलते हैं? मिक्स्ड क्रॉपिंग। दो या उससे ज्यादा भी क्रॉप्स लगा सकते हैं एक ही लैंड में, एक ही सेम पीस ऑफ लैंड में, उसी को क्या बोलते हैं? मिक्स्ड क्रॉपिंग। क्लियर है? ठीक है। दूसरा क्या होता है? इंटरक्रॉपिंग। ये क्या है जी बोलिए? इंटरक्रॉपिंग में क्या होता है? जल्दी।
Definite pattern.
इसमें क्या लगा रहे हैं, टू और मोर क्रॉप्स लगा रहे हैं इन डिफरेंट, इन डिफरेंट पैटर्न। कैसा पैटर्न? Different pattern. जैसे कि मेरा कहना कि ये मेरा जो है खेत था, था, इसको हम लाइन से डिवाइड कर देंगे। क्लियर है? यहाँ पे हम लगा दिए इस तरीके का क्रॉप, यहाँ पे लगा दिए इस तरीके का क्रॉप। क्लियर? बात समझ में आया? बदल बदल के, एक एक छोड़ के। क्लियर है बात? इसको बोलते हैं इंटरक्रॉपिंग, और पहला वाला था मिक्स्ड क्रॉपिंग। डन। अच्छा, उसके बाद तीसरा पॉइंट क्या है, यहाँ लिखा रहे हैं तीसरा, इसी अंदर, इसी के अंदर क्रॉपिंग पैटर्न के अंदर तीसरा क्या होता है, क्रॉप चेंज। ये क्यों करते हैं? ताकि देखिए, अब मान लीजिए जो इस तरह वाला फसल है वो पार्टिकुलरली एक ही तरह का न्यूट्रिएंट सॉइल से ले रहा होगा, हाँ, तो इसी को बार बार लगाते रहे तो सॉइल में वही जो पार्टिकुलर, मान लो ये वाला जो है, ये वाला जो, ये वाला जो सीड है ये नाइट्रोजन ले रहा है पूरा सॉइल से, और ये वाला जो है फास्फोरस ले रहा है। हम यही बार बार लगाते रहे तो सॉइल का तो पूरा नाइट्रो-, नाइट्रोजन जो है वो चूस कर रख लेगा, ये खत्म। अब अगला बार जिसको नाइट्रोजन चाहिए होगा किसी को नहीं लगेगा। क्लियर है? अब इसी में क्या करेंगे, ये एक बार लगा दिए, अब दूसरा बार दूसरा चीज लगा देंगे जो नाइट्रोजन और सॉइल में भर दे, और दूसरा चीज दूसरा न्यूट्रिएंट ले जो भर के पड़ा हुआ है सॉइल में। क्लियर है? तो हम क्या करते हैं, मोस्टली पी लगा देते हैं या पल्स लगा देते हैं। ये लोग क्या करता है, ये लोग जो है सॉइल में, सॉइल में भर भर के नाइट्रोजन डाल देता है। क्या कर देता है? डाल देता है, व्हाट्सएप लैंग्वेज, ठीक है, भर भर के। अब जो पहले नाइट्रोजन खत्म हो गया सॉइल से, ठीक है, अब वो वापस सॉइल में मिल गया। अब इसके बाद, अब यानी कि पी उगा, पहले ये उगाए फिर पी उगाए। देखो पहले ये उगाए, उगाने के बाद सॉइल में सारा नाइट्रोजन खत्म, फिर पी उगा दिए, पी उगाए तो वापस सॉइल में नाइट्रोजन भर गया, फिर ये लगा देंगे, अच्छा उपजेगा, समझे, अच्छा उगेगा। क्लियर है बात? ऐसे होता है। तो ये बदलते रहना जरूरी है, ये नहीं कि सालों भर एक ही चीज तो फिर वो खराब हो जाएगा, वो फिर मट्टी उगा के बढ़िया नहीं देगा। क्लियर है बात, समझ में आया? Cropping change, sorry cropping change बोल दी, क्रॉप चेंज। चलिए अब क्या बच गया है जी,
Manure fertilizer.
मैन्योर और फर्टि-, फर्टिलाइजर। चलिए क्या होता है जी मैन्योर? देखो इसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या है याद करने के लायक। अगर हमको याद करने के रहता है इतना बड़ा सेंटेंस तो हम कैसे याद करते हैं? मैन्योर एक बस इतना याद करते हैं, मैन्योर एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस है made from decomposition of animal excreta and plant waste. बाद बाकी सब एडजेक्टिव और तुम्हारा प्रोनाउन नाउन फलाना ढमकाना यही सब है, वो हम बना के लिखते हैं। हाँ,
चार चीज तो छोड़
चार चीज छोड़े तो और एंड भी तो छोड़े,
दो तीन
अप भी तो छोड़े,
पाँच।
कम हुआ ना, तो ऐसे ऐसे कर करके कितना सारा कम होता जाएगा। और अगर हम बोल दिए एनिमल एक्सक्रीटा तो प्लांट के बाद तो वेस्ट ही लगना था, क्योंकि एनिमल का एक्सक्रीटा उसके लिए वेस्ट है, तो प्लांट का वेस्ट को प्लांट वेस्ट कहेंगे। बेसिकली अगर और भी कम करना था, ये तो तुमको स्टार्टिंग प्रोसेस के लिए बताया, अगर तुमको इसका आदत लग गया याद करने का टेक्निक का, तो तुमको सिर्फ एनिमल प्लांट वेस्ट याद करते हैं, और कॉमन सेंस के हिसाब से लिखते वक्त एक्सक्रीटा खुद से लग जाता, तो ये प्रैक्टिस के बाद आता है। ठीक है, बात समझ में आया? तो मैन्योर बेसिकली क्या है, एक ऑर्गेनिक, एक नेचर से मिला हुआ सब्सटेंस है, हमने उसे नहीं बनाया, हम उसे फैक्ट्री या कोई भी घरों में नहीं बना रहे हैं खुद से, ये खुद ब खुद मिलता है। कैसे मिलता है? मैन्योर को क्या कर, मैन्योर कैसे बनता है सुनो, ये एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस है। क्यों? क्योंकि हम क्या करते हैं, एनिमल का एक्सक्रीटा जैसे कि काउ डंग हुआ, गोबर वगैरह, उसको ले लेते हैं, किचन का वेस्ट को ले लेते हैं, प्लांट का वेस्ट को ले लेते हैं, सीवेज जो नाली का रहता है उसका वेस्ट को लेके एक गड्ढे में डाल देते हैं, एक गड्ढे में डाल देते हैं और उसको छोड़ देते हैं। बाकी जो नेचुरल चीजें हैं जैसे स्कैवेंजर्स हुआ, स्कैवेंजर्स किसको बोलते हैं, जैसे फंगस, बैक्टीरिया जो चीजों को सड़ाता है, वो खुद ब खुद उनको सड़ा करके इनको मैन्योर में कन्वर्ट कर देते हैं। हमें कुछ नहीं करना है, हमें इन सबको बस एक जगह इकट्ठा करके रख देना है, वही होता है मैन्योर। हमने इसमें एक्स्ट्रा कुछ मिलाया क्या? नहीं।
अच्छा, इसका फा-, खासियत क्या है? It supplies less quantity of, sorry खासियत बोल दिए, बस एक ही इसमें डिमेरिट है कि ये किस लिए हम लोग, आ, अच्छा एक तरह से बेसिकली अगर बोले ना तो इसको ऐसे बोल सकते हैं आम भाषा में, नेचुरल खाद, खाद डालते हैं ना जी कि अच्छा फसल हो, ये ने-, नेचुरल खाद है, ठीक है, लोग किसान इस्तेमाल करते हैं इसको और बाद में इसको मट्टियों में मिला देते हैं और उसके बाद उसमें उगाते हैं तो काफी अच्छा खेती होता है। ये नेचुरल खाद है, क्लियर है। अब इसका डिसएडवांटेज बस यही वाला डिसएडवांटेज है कि कम क्वांटिटी में न्यूट्रिएंट देता है, ठीक है, कम क्वांटिटी में न्यूट्रिएंट देता है और साथ ही में स्लो प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है? सो स्लो प्रोसेस है। फायदा क्या है भैया? चीपर है। क्या है? चीपर है, सस्ता पड़ता है क्योंकि इसमें कुछ लगा नहीं रहे हैं ना अपने तरफ से एक्स्ट्रा, ठीक है, इसीलिए सस्ता पड़ता है। बात समझ में आया? बात समझ में आया? मैन्योर हो गया। अब है जी फर्टिलाइजर्स। ये क्या होता है बोलिए? ये क्या है? ये वो ऑर्गेनिक था, ये केमिकल सब्सटेंसेस है। अब केमिकल सब्सटेंसेस है तो ये कहाँ बनेगा? इंडस्ट्रीज में या फिर फैक्ट्रीज में, वहीं बनेगा। अब जब यहाँ बना हुआ है तो इनके लिए अलग से इंडस्ट्री उतना पैसा लगा के मशीन्स वगैरह लगा के बनाना पड़ा ना, तो ऑब्वियस है कि इसमें ये, ये जो है ज्यादा न्यूट्रिएंट सप्लाई करेगा, more nutrient supply to soil. अब भैया इंडस्ट्री में लगा था तो बिल्डिंग खरीदना पड़ा, मशीन खरीदना पड़ा, जगह खरीदना पड़ा, लेबर लगा, केमिकल्स भी लगा, जो कि सब खरीद के आया, तो ऑब्वियस है कि ये कॉस्टली होने वाला है। अच्छा, ये फास्ट प्रोसेस होगा, क्लियर है। तो ये और मैन्योर और फर्टिलाइजर का आप डिफरेंशिएशन खुद ब खुद कर सकते हो, जो कि मैंने उसी तरीके से बताया। उसके अलावा एक चीज बता देता हूं और, मैन्योर और जो फर्टिलाइजर्स में एक है, ये इनसॉल्युबल होता है इन वाटर, पानी में नहीं घुलता है, और ये सॉल्युबल इन वाटर, क्लियर है। अब जो कि ये पानी में नहीं घुलता है तो पानी अपने अन-, अ, प्लांट जो है अपने अंदर इसको ले, जल्दी लेता नहीं है, इसीलिए ये स्लो प्रोसेस है। और मैंने बताया फास्ट प्रोसेस है, क्योंकि ये पानी में घुल जाता है तो प्लांट अपने अंदर इसको ले लेता है और फसल तेजी से होता है। बात समझ में आया? ये फर्क है, क्लियर है। अगर आ-, अब अगर हम बोले कि हार्मफुल कौन है, भैया केमिकल्स किसमें ज्यादा है? हाँ है ना, क्लियर है? केमिकल्स किसमें आता है? ये तो अप्रोक्सीमेट बोले तो जीरो से लेके zero point nine nine percent harmful, मतलब ना के बराबर हार्मफुल है। क्लियर है? क्योंकि ये ऑर्गेनिक है, नेचुरल से मिला हुआ है, लेकिन वो हार्डली हार्मफुल, वो टूटता नहीं है, वो सॉल्यूबल तो है पानी में, लेकिन वो कभी खुद से सड़ेगा नहीं, जस्ट लाइक प्लास्टिक। तो वो पहले प्लांट में मिला, प्लांट में मिलने के बाद प्लांट को दो इंसान खाएगा, दो लोग खाएगा, एक तो जानवर जो हरा सब्जी खाता हो और दूसरा हम तो खाएंगे ही खाएंगे। उसके पेट में भी गया, हमारे पेट में भी गया, दोनों के पेट में जिंदा है। यही केमिकल्स। बात समझ में आ रहा है? इसीलिए कहा जाता है कि आजकल के मतलब, अ, जो आपके सब्जियां, साग सब्जियां होती हैं, इनको धो के खाया, खाना चाहिए। जो आप जो फल खा रहे हैं, क्या पता कोई जल्दी जल्दी उगाने के चक्कर में उसको होता है ना पका हुआ फल, जब समय से पहले जो पका के दे देता है, उतना टेस्ट भी नहीं रहता है, कार्बाइड डाल के जो पकाता है, सुने होंगे, तो वो कार्बाइड के केमिकल्स आपके पेट में जा रहा है, जा रहा है ना, इसीलिए प्रॉपरली धो लेना चाहिए। बात समझ में आया? केमिकल्स और, अ, फर्टि-, अ, मतलब मैन्योर और फर्टिलाइजर में डिफ्रेंशिएशन समझ में आ गया? स्लो, फास्ट, चीप, कॉस्टली, ठीक है। कौन कम न्यूट्रिएंट सप्लाई करेगा सॉइल को। देखो डिफरेंशिएशन करने का क्या-क्या पॉइंट है, सस्ता कौन, फास्ट कौन, सॉल्यूबल कौन, ठीक, उसके अलावा न्यूट्रिएंट कौन ज़्यादा सप्लाई कर रहा है, कौन कम कर रहा है, उसका नॉर्मल डेफिनेशन कि ये ऑर्गेनिक मैटर से बना और ये केमिकल सब्सटेंसेस से बना है। क्लियर है? हो गया डिफरेंशिएशन। बात समझ में आया? क्लियर है?